अमेरिका से सैन्य हथियार मिलने के बाद एक बार फिर ukraine रूसी हमलों से अपना बचाव कर पा रहा है और साथ ही वो रूसी हमलों का जवाब भी दे रहा है। हालांकि ukraine को अमेरिका से मिले हथियारों से रूस पर लंबी दूरी के हमले करने की इजाजत नहीं है, लेकिन ukraine के कुछ नेटो समर्थक अमेरिका पर दबाव बना रहे हैं कि वो ukraine को अमेरिकी हथियारों से लंबी दूरी के हमले करने की भी छूट दे। इस बीच एक रिपोर्ट सामने आई है जो ukraine के लिए तो अच्छी है, लेकिन रूस के लिए कहीं से भी अच्छी खबर नहीं है। पॉलिटिको ने एक अमेरिकी अधिकारी के हवाले से बताया कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने ukraine को रूस पर लंबी दूरी के हमले करने की अनुमति गुप्त रूप से दे दी है। रिपोर्ट के मुताबिक बाइडन ने ukraine को खारकोव की सीमा से लगे रूसी हिस्से में हमला करने के लिए अमेरिकी हथियारों के उपयोग की अनुमति दी है। हालांकि बाद में व्हाइट हाउस ने कई मीडिया आउटलेट्स को लिखित में इस फैसले की पुष्टि भी की है। अधिकारी ने यह कहा कि राष्ट्रपति ने हाल ही में अपनी टीम को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया कि ukraine खारकोव में जवाबी कार्रवाई के लिए अमेरिकी हथियारों का इस्तेमाल कर सके, जिससे कि वो उन रूसी बलों पर जवाबी हमला कर सके जो उन पर हमला कर रहे हैं या फिर हमले की तैयारी में हैं। अमेरिकी अधिकारी के दावे के मुताबिक बाइडन ने भले ही ukraine को लंबी दूरी के हमलों की छूट दी है, लेकिन उन्होंने रूसी क्षेत्र के अंदर हमला करने के प्रतिबंध को नहीं बदला है। इसके अलावा ukraine को ATACMS मिसाइलों को इस्तेमाल करने की इजाजत भी नहीं दी जाएगी। आपको बता दें कि हाल के दिनों में बाइडन पर इस बात का काफी दबाव पड़ा कि वो ukraine को बिना किसी प्रतिबंध के अमेरिकी हथियारों को इस्तेमाल करने की छूट दे, लेकिन सार्वजनिक रूप से वो अभी भी इसकी अनुमति देने से मना कर रहे हैं। ukraine को छूट दिए जाने के उनके इनकार से बाइडन प्रशासन सहित अमेरिका और उसके सहयोगियों के बीच दरार पैदा हो गई है। बाइडन के इनकार से यूक्रेनी राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की और उनके वरिष्ठ अधिकारी भी नाराज हैं। इनमें से कुछ अधिकारियों ने इस हफ्ते कहा था कि अगर उन्हें रूसी हथियारों और सैन्य ठिकानों पर सीमा पार हमला करने की अनुमति होती तो वे खारकोव में किए गए रूसी हमले को रोक सकते थे। इधर अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और पेंटागन के वरिष्ठ अधिकारी चाहते हैं कि बाइडन रूस पर लंबी दूरी के हमलों को मंजूरी दे। ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी और पोलैंड सहित कई नेटो देशों ने तो पहले ही ukraine को अपने हथियारों का इस्तेमाल करने की छूट दे दी है। इधर ukraine को छूट दिए जाने या न दिए जाने की बहस के बीच रूस का कहना कुछ अलग है। रूस का कहना है कि ukraine पहले से ही बिना किसी प्रतिबंध के अमेरिकी हथियारों का इस्तेमाल कर रहा है। रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने पिछले हफ्ते ही कहा कि अमेरिकी हथियारों का इस्तेमाल पहले से ही युद्ध क्षेत्र के बाहर विभिन्न लक्ष्यों पर हमला करने के लिए किया जा रहा है।